नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। जी हां दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करेंगे रीट अध्यापक पात्रता परीक्षा 2022 Normalisation को लेकर बहुत ही बड़ी अपडेट। जी हां दोस्तों, रीट 2022 Normalisation होगा, 18 नंबर की होगी बढ़ोतरी शिक्षा मंत्री। दोस्तों 23 और 24 जुलाई को रीट अध्यापक पात्रता परीक्षा की जो तीन पारी में पेपर हुआ था उसमें 23 जुलाई शाम का जो पेपर है वो काफी ज्यादा हार्ड था। इसमें 18 नंबर की बढ़ोतरी होने की संभावना है। दोस्तों जी राजस्थान न्यूज का कुछ समय पहले का जयपुर से ट्वीट है। तेईस जुलाई को दूसरी पारी में हुई थी पहली परीक्षा, लेकिन इस परीक्षा का पेपर आया था काफी टफ। ऐसे में Normalisation नहीं होने पर दी है आंदोलन की चेतावनी। यानी दोस्तों पांच बज के इक्कीस मिनट चौदह अगस्त 2022 आज का ट्वीट है। दूसरी बड़ी अपडेट है जयपुर से, रीट अध्यापक पात्रता परीक्षा से जुड़ा है मामला, परीक्षार्थियों ने अब उठाई है Normalisation की मांग। रीट लेवल टू परीक्षा में Normalisation की मांग, कहा 23 और 24 जुलाई को तीन पारियों में हुई थी परीक्षा। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा इसमें 23 जुलाई का पेपर है शाम का, वो काफी ज्यादा टफ है। इसके अंदर 18 नंबर की बढ़ोतरी होने की पूरी संभावना है। वहीं 23 जुलाई के बाद में जो 24 जुलाई को पेपर हुआ था, दोनों पारियों का पेपर इजी है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा ये पात्रता परीक्षा है, इसमें 24 जुलाई वालों को कोई नुकसान नहीं होगा, उसके नंबर है वो नहीं काटे जाएंगे। सिर्फ 23 जुलाई के जो शाम के शिफ्ट के अभ्यर्थी हैं उनको 18 नंबर तक की बढ़ोतरी है वो की जाएगी। तो दोस्तों ये तो थी रीट से जुड़ी बड़ी अपडेट जो आपके लिए जाना बेजरूरी था। आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।